ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफले 30 दिसंबर 2023 शनी भार का दिन है पोश माहा के कृष्ण पक्ष की तरती आती थी है इस दिन गणेश चतूर्थी का वरत रहेगा यहने प्रतेक महा के जो कृष्ण पक्ष की गणेश चतूर्थी आती है वो इसी दिन रहेगी जो भक्त जन माताएं बेहने गणेश चतूर्थी का वरत करते हैं उनको इसी दिन चतूर्थी का वरत करना चाहिए चंद्रोदय रात को 8 बज के 51 मिनिट पर होगा अशलेशा नामक नक्षत्र होगा तथा करकर आशी में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए पूरु दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी सुबह 9 बजे से शुरू होकर के साड़े 10 बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवा मांगली का आरिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के द देव कुम्ब राशी में राहू ग्रह मीन राशी में तथा केतू ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश मितुन सिंग तुला एवं धनू ये पांच राशीयां सबसे दिभागिशा लिरेने वाली है करिक्षित्र में इनको नति प्रगति के उत्ताव उसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ साथ नया काम नई जुम्मेदारी नया मुकाम इनको मिल सकता है तो कुल मिलाकर के पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सूर्योदय सुबह साथ बच के पांच मिनिट पर होगा तथा स बच करके दो मिनिट पर होगा शुम्मुर्थ की अगर हम बात करें तो शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन सबसे पहला शुम्मुर्थ सुबह साड़े साथ बज़े से लेकर नो बज़े तक शुब का चुग्रिया रहेगा तथा दो पहर में बारा बज़े से लेकर के देड़ बजे तक चर का चोगड़या रहेगा एवं एक बच के तीस मिनट से लेकर के तीन बजे तक लाब का चोगड़या रहेगा और उसके बाद दो पार तीन बजे से लेकर साड़े चार बजे तक अम्बरत का चोगड़या रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब का करेंगे मांगलिक कारेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग बन सकता है अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखिएगा और परिणाम प्राप्त होंगे कामकाज तथा केरियर को महत्तु देंगे परंतु पहली प्रात्मिकता आपकी परिवार ही रहेगी आपकी संतान को ले करके आपको फाइदा होगा तथा संतान की प्रगति के भी शुब समाचार आपको प्राप्त होंगे उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं ब्रशबरासी की, आज आप अपनी जिम्मेडारियों को बहुभी अंजाम देंगे, साथ ही आपकी अपनी होबी संबंदी कारियों में रुची रहेगी, घर के बड़े उजुर्गों का प्रेम तथा आशिरवार बना रहेगा, सामाजिक कल्यानकारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा, जिसकी वज़े से आपकी प्रसंसा होगी, दूसरों की पारिबारिक मामलों में उ शुपफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा, अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की, कोई शुप समाचार मिलने से मन में प्रसंता बनी रहेगी, धन की आवक जावक लगी रहेगी, और परिवार के सांथ कि सिधार में कत्वा सामाजिक आयोजन में भाग लेने का आउसर भी प्राप्त होगा, विवाह योग्य व्यक्तियों की विवाह की बात आगे बढ़ेगी, दिन के दूसरे पक्ष में कोई ऐसा समाचार मिलेगा जिससे घर में खुशिया अचानक व्याप्त हो जाएगी, करक् भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं करकराशी की, इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की आउशकता है, गरह स्थितिया आपके पक्ष में बनी हुई है, अतहा आप अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजिगीद इसे अंजाम दे भविशी को लेकर कोई सकारात्मक योजना बनेगी, शाशकी कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा, जिस से उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे, और कुछ लोग आपके खिलाप नकारात्मक वातावर इसाबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी, धार्मिक क्रिया कलापों में भी आप व्यस्त रहेंग आपको नुकसान हो सकता है, और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे, तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका अरेंज होगा, अब हम बात करते है कन्याराशी की, आज दिन पूर्णता व्यस्तत हैगा, और शाषकी कारियों में आपको बड़ी सफलता और विजय हासिल होगी, अब अपनी सूजबूज द्वारा अपने विरोधियों को परास्त करने में सक्षम रहेंगे, तथा अपनी ख्रमता को कारियर, प्रोफेशन, अध्यात माधी कारियों में लगाएंगे, रूज मर्रा के देने कारिय बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे, परन्तु कई मामलों में धैर इसे काम लेने की आउशक्ता है, जल्दबाजी तथा लापरवाही की वजह से कारियों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकत अर्थिक मैमलों में स्थितिया आपके पक्ष में नहीं है, इस समय फिजूल खर्ची पर नियंतरन आपको रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक तीन अब हम बात करते हैं तुला राशी की, आपको अपने कारियों के सकारत्मक परिनाम हासिल होंगे, इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्ठावान रहे, सांथी सामाजिक गति विदियों में भी आपकी उपस्तिती बनी रहेगी, भूमे भवन वाहन खरीत फरो और विद्यार्ति अपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे, तो आवशी ही उनको फाइदा होगा, और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुप फलदाई साबित होगा, आपका भाग आप में चमतकारिक रूप से उर्जा और आत्मिश्वास आप महसूस करेंगे, लोगों से संपर्क करने का दाइरा आपका बढ़ेगा, और आपको लाभप्रद इस्तितियां निर्मित होगी, परन्तो अपनी दिन चरिया संबंदित कारियों को व्यवस्तित पूर्ण तरीक से निप्टाने का प्रियास करें, व्यस्तिता के बावजोच सामाधी कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा, कोई भी काम जल्द बाजी न करें, और व्यवसाय में बदलाव या परिवरतन की संभाव नाए प्रभल होगी, कभी-कभी मंदी की वज़ह से मन आपका विचल राशी की, समाई पिछली गलतियों से या कमियों से सीख लेकर के आगे बढ़ने का है, जो महनत आज आप करेंगे उसके दूर गामी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे, अपने नजदी की संबंदों को आपको बरकरार रखने की आवशक्ता होगी, अपने जीवन में किस का तिलक लगा करके निकलना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, आज आप अपनी लोकप्रिता के साथ साथ अपने संपर्कों को भी बढ़ाने के नए मित्र, नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं, जिनके माध्यम से आपको एक नई शुरुबात करने का आउसर मिलेगा, अपने व्यक्तितों को आपको और अधिक प्रभावी बनाना चाहिए, अज किसी भी प्रकार का लोन या उधार लेने की योजना न बनाएं, क्य से कोई काम निकल सकता है, इसलिए ऐसे कारियों से आपको साउधानी बरतना चाहिए, और उपाई के रूप में माधुर्गा के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली रंग आपका आस भी होगा, धनलाब होगा, रुका हुआ पैसा भी मिलेगा, मैंसम्मान के साथ साथ संतान की उन्नती और प्रगती के समाचार भी आपको प्राप्त हो सकते हैं, अंजान व्यक्ती से साउधान रहे, पैसो का लेन देन करते समय परम साउधानी की आउशक्ता होगी, नए रंग आपका नीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज का दिन पारिवारिक तथा आर्थिक दोनों दरश्टी से शुप फल प्रदान करने वाला है, व्यक्तिगत कारियों में सफलता मिलने से मानसिक शंती आपको अनुभो होगी, कठिन से कठिन कारियों के परि कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है, जो आपको सही सलह देगा, जिसके कारण आपको आगे चल करके बहुत अधिक फाइदा हो सकता है, और उपाई के रूप में घर से निकलते समय, यदि आप मिसरी और सोफ खान लेंगे, तो आपका दिन शुप फल दाई साब और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यक झाल